हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज हम सेकंड पार्ट आपके लिए लेकर आए हैं जो कि मैथ से रिगार्डिंग है। इससे पहले हमने फिजिक्स का पार्ट आपके पास ऐड कर दिया था। धीरे धीरे within five to ten minutes next part भी आपको अपलोड हो जाएगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आपके लिए इन क्वेश्चंस के आंसर भी यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहे हैं। कल इनको डिटेल में हम आपके पास प्रेजेंट करेंगे। आज सिर्फ जो मेन मेन आंसर्स हैं वही हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाएंगे। ओके, तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आपको यहाँ पे इनके आंसर जो हैं वो प्रोवाइड करवा देते हैं। तो Mathematics सेक्शन को हम यहाँ पे कवर करेंगे। इसमें 91 क्वेश्चन आपके पास है, 270 angle is an example of. तो देखिए जब आप कोई भी एंगल पढ़ते हो तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एंगल जो हैं आपको देखने को मिलते हैं। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कह रहा है 270 डिग्री एंगल। तो किसी भी लाइन के ऊपर जब कोई एंगल ड्रॉ करते हैं तो वो स्पेशली 180 तक ही आपके पास जाता है। ठीक है, एक्यूट एंगल 90 से कम आपके पास हो जाएगा, ऑब्ट्यूज एंगल 90 और 180 के बीच में आपके पास आ जाएगा। वहीं पे राइट एंगल 90 को रिप्रेजेंट कर देता है आपके पास। वहीं पे जो रिफ्लेक्स एंगल है वो आपके पास 180 एंड जो 270 है, सॉरी, अ, 360 है, उसके बीच में जो है आपके पास आ जाता है। ओके, सो राइट आंसर कौन है आपके पास यहाँ पे इसका डी। ओके, रिफ्लेक्स एंगल जो है इसका राइट आंसर है क्योंकि ये 270 है आपके पास। नेक्स्ट है हमारे पास how many times wheel of radius 28 centimetre must rotate to go three to, uh, three thirty two metre. Okay, तो सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लो दोनों इक्वेशंस को या मीटर्स में। आफ्टर this उनका जो भी सर्कमफ्रेंस है आपके पास उसको कवर कीजिए, कितनी आपके पास है रेडियस के अकॉर्डिंग उसका पूरे एक सर्कमफ्रेंस आ जाएगी। एंड, uh, आफ्टर this जो है उसको डिवाइड कर दीजिए जो भी टोटल उसने डिस्टेंस कवर किया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है आपके पास वो है option number, so option number A जो है आपके पास इसका राइट आंसर है 200 टाइम्स। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास in the quadrilateral, quadrilateral show हो रही है आपको, आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना था एरिया ऑफ द क्वाड्रिलेटरल, पूरा निकालना था, इजी वे में निकाल सकते हैं या तो आप इसको with the help of triangle method से भी निकाल सकते हो। दो आपके पास ट्राइंगल्स हो गई, इनके बीच में हाइट तो दी गई है आपके पास, बीच वाला भी दिया गया है, पाइथागोरस लगा के आप वैल्यूज़ को निकाल सकते हो इजी वे में। ओके, बाकी हम कल बता देंगे आपको क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ भी और आपके पास लगेगी। इसका राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर बी 252। ओके, 93 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आपके पास, अ, 1 मिनट दीजिए, यहाँ से जो मार्कर है वो यहाँ से जा चुका है। चलिए, एक्चुअली ना मोबाइल में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है मोबाइल में।
नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पे 94, क्या कहता है ratio of present age of Anu and Raj is four is to five, after eight year जो रेशियो है फाइव इज टू सिक्स बन जाती है। आपको उनकी एज के बीच में डिफरेंस निकालना है, तो जिसका राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आपके पास 95, if x is an even number then what is the next odd number. अगर आपके पास कोई एक्स क्या है, इवन नंबर है, तो नेक्स्ट ऑड नंबर क्या होगा, उसमें वन जोड़ दो, एक्स प्लस वन। नेक्स्ट है आपके पास the height of the height and the slant height of the cone 21 है, 28 है। सिंपली वॉल्यूम का फॉर्मूला लगा के आपको इसको सॉल्व करना था। बी जो है आपके पास इसका यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास, अ, 97, card of drawn at random from the pack of 52 card, the probability that the drawn card is not ace, is not पूछा गया था। ओके, तो इसका जो 97 है इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है आपके पास, ठीक है, बारह बटे ग्यारह। नेक्स्ट है हमारे पास the area of the rhombus, rhombus का एरिया था एंड, uh, वन डायगोनल दी गई थी, दूसरी डायगोनल निकाल दी, सिंपल सा फॉर्मूला होता है आपके पास, ठीक है। तो 98 का राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास 99 वर्कर से रिगार्डिंग था, क्या कहता है if five fifteen workers can build a wall in 48 hour, how many workers will be required to do the same work in 30 hours. तो 30 आवर में तो 24 इसका आपके पास राइट आंसर है, ठीक है। सी जो है आपके पास इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास 101, if x minus two is a factor of this one, तो, तो फैक्टर थ्योरम आपके पास आ गई थी, ठीक है। X is equal to two है आपके पास, बस इसकी वैल्यू डालो यहाँ पे, जैसे, अ, एक्स की जगह टू टू लिखना है आपको सभी जगह। Right answer is minus thirty six. How many face does a hemisphere have, कोई भी आपके पास अगर हेमिस्फीयर है तो उसमें कितने नंबर ऑफ फेसेस आपके पास हो सकते हैं, तो right answer is option number 1, यानी, अ, 1 इसका राइट आंसर है। The mean of first 10 whole number, repeat हो गया ना क्वेश्चन, ये अभी जीबीटी वालों के लिए भी आपके पास आया था। तो इसका जो राइट आंसर है आपके पास that is option number B 4.5, ठीक है, 102 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारे पास sale price of a toy car is 540, if the profit made by shopkeeper is two zero percent यानी 20%, what is the cost. तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवाया था, अगर आपको याद हो अभी तो। बी इसका राइट आंसर है आपके पास, सॉरी, not B, D इसका राइट आंसर है, ठीक है, डी आपके पास इसका राइट आंसर है, 103 का डी। नेक्स्ट है 104, तो 104 का भी आपके पास जो है वो डी जो है राइट आंसर है। क्या कहते हैं आपके पास difference between maximum and minimum observation, तो वो आपको रेंज रिप्रेजेंट करता है, क्या बताता है, रेंज।
नेक्स्ट है हमारे पास सिंपल सा क्वेश्चन था, three raise to power x plus four and minus, तो आपको कुछ नहीं करना था, इसको कन्वर्ट करना था। जैसे एट है उसको थ्री में कन्वर्ट कर दीजिए, या कोई और मेथड भी आप लगा सकते हो। कन्वर्ट करना था ताकि पावर्स इक्वल हो जाए, देन बेस अगर इक्वल हो जाएंगे तो पावर से आप इनको सॉल्व करके जिनका सोल्यूशंस निकाल सकते हैं, या यहाँ से इनकी वैल्यू डालना पुट कर दो, जहाँ पे भी आपका आंसर एट बन जाएगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ठीक है यहाँ पे माइनस टू। नेक्स्ट है आपके पास one zero six volume of cylinder, तो पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, सी आपके पास इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास one zero seven, what is the number of side of a regular polygon whose each exterior angle. तो देखो ये भी करवाया था ना आपको क्वेश्चन, ए इसका राइट आंसर है, ओके। ये मैं रिवीजन की बात कर रहा हूँ जो सिर्फ रिवीजन में करवाए थे लास्ट टाइम में। नेक्स्ट है आपके पास number A B C is divided by nine, then the sum of digit in it is a multiple of, that is a multiple of nine. ये डायरेक्ट टर्म है क्वेश्चन आपके पास। नेक्स्ट है आपके पास the square of which the following would be an odd number, तो right answer is option number C. Next है आपके पास sum of the first and odd number, formula आ गया आपके पास सीधा टू एन प्लस वन, ठीक है। तो one zero sorry N square गलत बोल दिया, एन स्क्वायर इसका राइट आंसर है। सिंपल मैथ्स काफ़ी इजी आपके पास आया था, फिजिक्स के थोड़े टफ भी थे लेकिन मैथ्स के इजी हैं, ओके। इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, कन्वर्ट करना है सिर्फ, तो five into ten raise to power minus seven. Additive inverse of rational number, additive inverse यानी आपके पास क्या होता है, इन्वर्स करना है, प्लस का नेगेटिव हो जाएगा, तो माइनस बी अपॉन ए जो है आपके पास इसका राइट आंसर है, ठीक है। Sorry A upon B, A upon B है ना ये, तो ए अपॉन बी। तो जो मल्टीपल इनवर्स होते हैं उसमें उल्टे हो जाते हैं, साइन चेंज नहीं होते। लेकिन एच सी एफ दिया गया है, एल सी एम दिया गया है आपके पास, दो नंबर भी दिए गए हैं, कुछ नहीं करना था, वही था H C F into L C M is equal to X into Y, okay. तो वन वन थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है यहाँ पे, क्लियर, यानी कोई भी यहाँ पे राइट आंसर नहीं बन पाएगा। एलसीएम निकालना था ना, एलसीएम काफ़ी बड़ी टर्म आती है, तो जो डी है इसका वो राइट आंसर है आपके पास। नेक्स्ट है हमारे पास a grandfather is ten time older than his granddaughter, he is also fifty four year old than her. तो ये क्वेश्चन जो है ना आपके पास एट्थ क्लास की बुक में से लिया गया है। कहाँ से? एट्थ क्लास की बुक में से लिया गया है। Right answer is option number C, okay. Find the age of granddaughter, तो वो छः साल की है आपके पास।
नेक्स्ट है आपके पास और loaded truck travel 14 kilometre in 25 minutes, if the speed remain the same how far can it travel in a 5 hour. तो right answer is 168 kilometre. Next है आपके पास 116, the altitude drawn on equal side of an equilateral triangle are in the ratio of, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होती है, इक्वल होती है ना आपके पास, तो मे बी पॉसिबिलिटी वो भी इक्वल होंगे, तो 1 1 1 की रेशियो में वो आ जाएगा। नेक्स्ट है आपके पास the height of the cylinder whose radius given है, टोटल सरफेस एरिया गिवन है आपके पास, सॉरी रेडियस गिवन है, टोटल सरफेस एरिया गिवन है, हाइट निकालनी है, फॉर्मूला लगाएंगे, सिंपली आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ए आपके पास इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास the sum of two number is hundred and their differences, यानी सिंपल था, एक्स प्लस वाई कर दो, एक्स माइनस वाई कर दो, इक्वल करके वैल्यूज आ जाएगी, रेशियो निकालनी है, तो 118 का right answer three is to one, यानी बी ऑप्शन आपके पास राइट है। The adjacent figure hope is a parallelogram, find the angle, angle निकालना था कौन सा, जेड वाला, तो this one and this one, तो ये आपको पता होना चाहिए, यहाँ से अंदर वाला एंगल निकल जाएगा, इन दोनों का सम जो है 180 होता है, तो यहाँ से कैलकुलेट कर सकते थे। तो कितना आएगा आपके पास, ये सिर्फ जेड निकालना है, ठीक है, तो जेड निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये निकाल के चेक कर सकते हैं, 180 है, यहाँ पे 70 है, 110 तो यही हो गया आपके पास, ठीक है, और ये 40 है, यहाँ पे जेड है, पहली साइड जाएगा, जोड़ दीजिए, कितना हो गया आपके पास, 150 हो गया, ठीक है, बच कितना गया, 30 बचा बाकी, ठीक है, बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास buy three get one three, what is the percentage of discount, repeatable question है ये, बी इसका राइट आंसर है। ओके, तो इस सेक्शन में मैथ सेक्शन को कवर किया, अगर बाई चांस कोई गलत आंसर आपको बता दिया हो कमेंट कीजिएगा, बता दीजिएगा, बाकी कल इसको हम डिटेल में आपके पास प्रेजेंट करेंगे। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.